नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे के बीच रूस वैक्सीन को लेकर राहत भरी खबर आई है। रूस में कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक भी बनाने वाली सरकारी कंपनी आरडीआईएफ ने भारतीय फार्मास्यूटिकल कंपनी डॉक्टर रेड्डी के साथ 10 करोड़ वैक्सीन डोज तैयार करने के करार साइन किया है। बता दें कि पिछले महीने रूस ने कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी को पब्लिक यूज करने की अनुमति दे दी थी। अब वहां आम लोगों को वैक्सीन का डोज दिया जा रहा है। स्पुतनिक भी कोरोना वायरस के इलाज के लिए दुनिया में पहले पंजीकृत वैक्सीन है। झारखंड में पिछले कुछ दिनों से गर्मी बढ़ गई है, तापमान सामान्य से अधिक हो गया है। वहीं कहीं कहीं छिटपुट बूंदाबांदी बारिश भी हो रही है। विभाग के अनुसार 18 सितंबर को वज्रपात की आशंका जताई गई है। बता दें कि बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनने के कारण 22 सितंबर से मानसून सक्रिय हो सकता है। झारखंड में 8000 शिक्षक बनेंगे मास्टर ट्रेनर। राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को ऑनलाइन ट्रेनिंग देने के लिए 8000 शिक्षक मास्टर ट्रेनर बनाए जाएंगे। बता दें कि इसके लिए संकुल स्तर पर तीन तीन जबकि जिला स्तर पर चार चार शिक्षकों का चयन किया जाएगा। राज्य के छब्बीस सौ तीस संकुल के लिए अठहत्तर सौ नब्बे शिक्षकों का, वहीं जिला स्तर पर छियानवे शिक्षकों का चयन किया जाएगा। झारखंड में सोलह सौ अठारह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से नौ, चतरा तीन, देवघर निन्यानवे, धनबाद इकसठ, पूर्वी सिंहभूम चार सौ एक, गढ़वा बाईस, गिरिडीह बारह, गुमला नौ, गोड्डा पाँच, जामताड़ा सत्रह, हजारीबाग तैंतीस, खूंटी चौदह, कोडरमा दो सौ उनचालीस, लातेहार पैंतीस, लोहरदगा पंद्रह, पाकुड़ सात, पलामू पंद्रह, रामगढ़ छियानवे, रांची तीन सौ बयालीस, साहिबगंज सात, सरायकेला उनासी, सिमडेगा बाईस, पश्चिमी सिंहभूम से छिहत्तर मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छियासठ हज़ार चौहत्तर है, जबकि इक्यावन हज़ार तीन सौ संतावन लोग स्वस्थ हुए और पाँच सौ उनासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यावन लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ संतानवे है, जबकि चालीस लाख बाईस हज़ार उनचास लोग स्वस्थ हुए और तिरासी हज़ार दो सौ तीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस संतानवे हज़ार आठ सौ छप्पन मिले हैं, जबकि बयासी हज़ार नौ सौ बाईस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। बुधवार को आठ की मौत हुई है, जो रांची से दो, लोहरदगा से एक, पाकुड़ से एक, जमशेदपुर से चार की मौत हुई है। बुधवार को सोलह सौ सात मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची इकतीस सौ उनहत्तर, पूर्वी सिंहभूम तीन हज़ार सत्रह, धनबाद नौ सौ बारह, गिरिडीह दो सौ छियासी, बोकारो एक सौ संतानवे, चतरा दो सौ चौरासी, देवघर दो सौ इकहत्तर, दुमका एक सौ तिरसठ, गढ़वा एक सौ चौरानवे, गोड्डा एक सौ सात, गुमला चार सौ अट्ठाईस, हजारीबाग पाँच सौ तिरासी, जामताड़ा चौंसठ, खूंटी दो सौ पैंसठ, कोडरमा आठ सौ, लातेहार दो सौ ग्यारह, लोहरदगा एक सौ तिरपन, पाकुड़ चौवन, पलामू इकहत्तर, रामगढ़ एक हज़ार उनसठ, साहिबगंज एक सौ आठ, सरायकेला आठ सौ सत्रह, सिमडेगा तीन सौ चौरानवे, पश्चिमी सिंहभूम पाँच सौ चौबीस मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
झारखंड में दस हज़ार की आबादी पर एक प्लस टू स्कूल खोले जाएंगे। राज्य सरकार दस हज़ार की आबादी तथा प्रत्येक सात से आठ किलोमीटर की परिधि में एक प्लस टू स्कूल अनिवार्य रूप से खोलेगी। इसके लिए माध्यमिक शिक्षकों के प्लस टू स्कूलों में अपग्रेड किया जाएगा। बता दें कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्कूलों की आवश्यकता को लेकर सर्वेक्षण कराने हेतु जिला स्तर पर उपायुक्तों की अध्यक्षता में कमेटी गठन कर ली है।
खबरों
खबरों के अनुसार जिला शिक्षा पदाधिकारी सदस्य सचिव तथा जिला कल्याण पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक सदस्य बनाए गए हैं। सहायक पुलिस कर्मियों के साथ अमानवीय व्यवहार कर रही हेमंत सरकार, रघुवर दास। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के आदिवासी मूलवासी युवक युवतियों को नक्सलियों के चंगुल से बचाने के लिए हमारी सरकार ने अनुबंध पर सहायक पुलिसकर्मियों की नियुक्ति शुरू की थी, जिसे तीन साल के अनुबंध के बाद नियमित बहाली करने का लक्ष्य था। इसके लिए समुचित प्रावधान भी किए गए। आदिवासी मूलवासियों की हितैषी होने का दावा करने वाली हेमंत सरकार इन पर अत्याचार कर रही है। उक्त बातें पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कही। बता दें कि वे रांची के मोराबादी मैदान में आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मियों से मुलाकात करने पहुंचे थे। प्रत्येक शनिवार को अंचलों में भूमि विवाद का हो समाधान, रांची उपायुक्त। रांची जिला में भूमि विवाद से संबंधित मामलों का अब और तेजी से निपटारा हो सकेगा। मामलों में जल्द निपटारे के लिए जिले के सभी अंचलों में हर शनिवार को भूमि विवाद समाधान दिवस का आयोजन किया जाएगा। बता दें कि इस संबंध में रांची डीसी ने जिला के सभी अंचलों में भूमि विवाद समाधान दिवस आयोजन करने को लेकर सभी अंचल अधिकारियों और थाना पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। इंटर में एडमिशन लेने वाले शिक्षा मंत्री अपने कार में करते हैं पढ़ाई। झारखंड के मैट्रिक पास शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो इन दिनों कार में बैठकर इंटर की पढ़ाई करते हैं। व्यस्त कार्यक्रमों की वजह से उन्हें पढ़ने का मौका नहीं मिलता, इसका रास्ता उन्होंने निकाल लिया है। बता दें कि जब भी शिक्षा मंत्री अपने क्षेत्र के भ्रमण के लिए निकलते हैं, कार से यात्रा करते समय ही पढ़ाई कर लेते हैं। झारखंड आदिम जनजाति गांवों पर सरकार खर्च करेगी पाँच करोड़। झारखंड के आदिम जनजाति समुदाय के लोगों व उनके गांव की तस्वीर बदलने की दिशा में सरकार ने योजना बनाई है। बता दें कि इस योजना के तहत सभी आदिम जनजाति परिवारों को पक्का मकान देने, पेंशन देने, जनजाति बच्चों को शिक्षा देने, गांव में मूलभूत सुविधा, पानी, बिजली, सड़क, चिकित्सा बहाल सम्मिलित हैं। बता दें कि इस योजना को धरातल पर उतारने की तैयारी चल रही है। उक्त बातें झारखंड आदिम जनजाति विकास समिति प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मनोज कुमार अगरिया ने कही है। उन्होंने बताया है कि सरकार ने इस वित्तीय वर्ष 2020-21 में झारखंड में निवास करने वाली आठ आदिम जनजाति के विकास में पाँच करोड़ खर्च करने की योजना बनाई है। संक्रमण से बचाव के लिए सरकारी स्कूलों को मिलेंगे 24 करोड़ रुपए। राज्य के सरकारी स्कूलों को कोरोना से बचाव की तैयारी के लिए सरकार द्वारा राशि दी जाएगी। इसके लिए बच्चों व शिक्षकों के लिए अलग अलग राशि का प्रावधान किया गया है। बता दें कि यह राशि समग्र शिक्षा अभियान के तहत स्वीकृत की गई है, जो स्कूल खुलने पर झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा दी जाएगी।
इसके लिए कुल 24 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, जिसमें बत्तीस हज़ार आठ सौ नौ स्कूलों के लिए पंद्रह दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए और जबकि चौरानवे हज़ार शिक्षकों के लिए नौ हज़ार चार तीन करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। झारखंड के सभी बुजुर्गों और हर उम्र की विधवा को मिलेगी पेंशन। मुख्यमंत्री। झारखंड के बुजुर्गों के साथ साथ राज्य की हर उम्र की विधवा को पेंशन मिलेगी। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने ये बातें कही है। बता दें कि राज्य की उपराजधानी दुमका में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सम्मिलित होने आए श्री सोरेन ने यह घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि पेंशन के लिए बुजुर्गों और विधवाओं को सिर्फ आवेदन करना ही जरूरत है। विधानसभा सत्र के दौरान मुख्यमंत्री के तरफ से पांच मंत्री देंगे उत्तर। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान मुख्यमंत्री की तरफ से 18 विभागों से जुड़े प्रश्न, ध्यान आकर्षण, निवेदन, सूचनाओं का उत्तर देने के लिए पांच मंत्रियों को अधिकृत किया गया है। इस संबंध में राज्यपाल के आदेश से मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से मंगलवार को अधिसूचना जारी कर दी। बता दें कि इसके तहत आलमगीर आलम, जगरनाथ महतो, बादल पत्रलेख, मिथिलेश ठाकुर, चंपई सोरेन को जिम्मेदारी दी गई है।
है।
कोल इंडिया जमीन के बदले देगी नौकरी। कोल इंडिया एवं उसकी अनुषंगी कंपनियां अब भूमि अधिग्रहण करने पर नौकरी या नौकरी के बदले नियमित मासिक भत्ता देने का विकल्प तैयार किया है। बता दें कि नई स्कीम के अंतर्गत जहां पहले परिवार में सहमति होने पर किसी एक व्यक्ति को दो एकड़ जमीन के बदले नौकरी देने का प्रावधान था, वहीं अब मासिक भत्ते का भी विकल्प रहेगा जो उन्हें भूमि का कब्जा देने पर मिलेगा। सरकारी स्कूल के छात्रों को निःशुल्क मेडिकल इंजीनियरिंग कराई जाएगी। राज्य शिक्षा परियोजना सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बारहवीं के विद्यार्थियों को मेडिकल व इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रवेश के लिए होने वाली परीक्षा की तैयारी का मौका दे रही है। बता दें कि यह पूरी तरह से निःशुल्क होगा। दक्षिणा फाउंडेशन की मदद से छात्रों का भविष्य संवारा जाएगा। इसके लिए चयन लिखित परीक्षा के माध्यम से होगा। बता दें कि चयनित छात्रों को तैयारी के लिए दक्षिणा फाउंडेशन अपने पुणे स्थित सेंटर पर भेजेगा। आलू प्याज निर्यात पर पाबंदी के बाद भी दो महीना नहीं घटेगी कीमत। देश में प्याज की बढ़ती कीमत के बीच केंद्र सरकार ने प्याज के निर्यात पर रोक लगा दी है। इसके बाद director general of foreign trade ने भी एक नोटिफिकेशन में कहा है कि सभी तरह के प्याज के निर्यात पर तुरंत पाबंदी लगाने के आदेश दे दिए गए हैं, मगर बाजार में दो महीना से पहले प्याज की कीमत में कमी होने की उम्मीद नहीं दिख रही है। झारखंड में तंबाकू, गुटखा, पान मसाले पर प्रतिबंध, फिर भी हो रही बिक्री। झारखंड में तंबाकू, गुटखा, खैनी और पान मसाले पर अगले एक साल के लिए पूर्णतः प्रतिबंध है। इसके बाद भी राजधानी समेत आसपास इलाकों में बिक्री की जा रही है। बता दें कि प्रतिबंध के बाद से तंबाकू उत्पाद से जुड़े व्यापारी अवैध तरीके से माल अब दुकानों तक पहुंचा रहे हैं। व्यापार से जुड़े बड़े व्यापारियों ने बताया कि पहले सभी माल उत्तर प्रदेश के कानपुर से मंगाया जाता था, अब इसकी खेप पश्चिम बंगाल से आ रही है।
पूर्वी सिंहभूम के किसान उपजाएंगे कुपोषण मिटाने वाला चावल। पूर्वी सिंहभूम जिला में ही अधिक पोषण तत्व वाला फोर्टिफाइड चावल तैयार होगा। इसके लिए पूरे झारखंड में पूर्वी सिंहभूम जिला का चयन पायलट प्रोजेक्ट के रूप में किया गया है। बता दें कि यहाँ अधिक चावल मिल होने का कारण भी बताया गया है। इस मामले पर मंगलवार को विशिष्ट अनुभाजन पदाधिकारी सह जिला आपूर्ति पदाधिकारी नवीन कुमार ने अपने कार्यालय में जिला के प्रमुख चावल मिल मालिकों के साथ बैठक भी की है। हाथों में हुनर है तो किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं, मुख्यमंत्री। हाथों में हुनर है तो किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है। उक्त बातें आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को कही। उन्होंने कहा कि आज के समय में हुनरमंद होना बहुत ही आवश्यक है। कोरोना महामारी के दौरान रोजगार की समस्या जरूर उत्पन्न हुई है, लेकिन इस वक्त भी हुनरमंद लोगों की मांग हर जगह पर है। झारखंड में फिल्म शूटिंग की इजाज़त देने की मांग। झारखंड के फिल्म पीआरओ संजय पुजारी ने बुधवार को फिल्म शूटिंग की इजाज़त देने की मांग को लेकर राज्य के मुख्यमंत्री hemant Soren को पत्र लिखा। संजय पुजारी ने मुख्यमंत्री को पत्र के माध्यम से अवगत कराते हुए कहा है कि झारखंड में कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से विगत छह माह से सभी तरह की फिल्म शूटिंग बंद है। इससे राज्य के लगभग पचास हजार कलाकार आर्थिक रूप से तंगहाली का सामना कर रहे हैं। होम आइसोलेशन में रहना है तो घर बैठे करें रजिस्ट्रेशन। बिना लक्षण वाले कोरोना मरीज को होम आइसोलेशन में रहने के लिए अब ऑनलाइन अनुमति दी जाएगी। राज्य सरकार ने इसके लिए एनआईसी के सहयोग से एक पोर्टल स्वरक्षा dot N I C dot in तैयार किया है। बता दें कि होम आइसोलेशन में रहने को इच्छुक बिना लक्षण वाले मरीज को जिला प्रशासन से इसकी अनुमति लेने के लिए इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। मेन हट घोटाले की एसीबी जांच का आदेश दे मुख्यमंत्री सरजू राय। सरजू राय ने मुख्यमंत्री hemant Soren से आग्रह किया है कि वे मेन हट की नियुक्ति में हुई अनियमितताओं की जांच का आदेश एसीबी को दे। मुख्यमंत्री को प्रेषित पत्र में उन्होंने बगैर किसी का नाम लिए उल्लेख किया है कि मेन हट परामर्शी की नियुक्ति में षड्यंत्र एवं भ्रष्ट आचरण के जिम्मेदारी व्यक्ति अपना कसूर स्वीकार करने के बदले उल्टा चोर कोतवाल को डांटे की भूमिका में है। वे चोरी भी और सीनाजोरी भी पर उतर चुके हैं। मुख्यमंत्री ने छियानवे करोड़ की योजनाओं का किया उद्घाटन। इंडोर स्टेडियम दुमका में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन बुधवार को हुआ। इस दौरान मुख्यमंत्री hemant Soren ने छियानवे करोड़ संतानवे लाख बहत्तर हजार नौ सौ रुपये की विभिन्न योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया। इसमें लगभग अस्सी करोड़ अठारह लाख अड़तीस हजार रुपये के आठ योजनाओं का शिलान्यास किया गया। वहीं सोलह करोड़ उनासी लाख चौंतीस हजार नौ सौ रुपये की राशि के बत्तीस योजनाओं का उद्घाटन किया गया। बता दें कि इस कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री ने दुमका शहर में स्ट्रीट लाइट लगाने हेतु एक करोड़ का चेक कार्यपालक पदाधिकारी नगर परिषद राहुल जी आनंद को सौंपा है।
बीएन रथ का निधन अपूरणीय क्षति, राज्यपाल। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सरायकेला खरसावां जिला बार एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष एवं वरिष्ठ अधिवक्ता बीएन रथ के निधन पर गहरा दुख प्रकट किया है। उन्होंने बीएन रथ के निधन को विधिक क्षेत्र के साथ सामाजिक क्षेत्र के लिए भी अपूरणीय क्षति बताया है। बंधु तिर्की ने झारखंड लैंड म्यूटेशन बिल 2020 को कहा काला कानून। विधानसभा के मानसून सत्र में सदन में पेश किए जाने से पहले ही झारखंड सरकार के लैंड म्यूटेशन बिल 2020 का विरोध शुरू हो गया है। बता दें कि इसके लिए सरकार के सहयोगी भी इसका घोर विरोध कर रहे हैं। सरकार को समर्थन देने वाले विधायक इसे काला कानून बता रहे हैं। बता दें कि राज्य के वित्त मंत्री और कांग्रेस नेता डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि इस पर विचार किया जाना चाहिए, इसलिए यह जानना जरूरी है कि यह बिल है क्या और इसका विरोध क्यों हो रहा है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.